हेलो बच्चों, welcome to Aspire Academy. मेरा नाम है Tarique Anwar और आज के इस लेक्चर में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है Trigonometric Ratios पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस, है ना। लेक्चर वन जो था उसमें आपको ये बताया गया कि Trigonometric Ratios होता क्या है, है ना। Trigonometric Ratios क्या होता है फिर से एक बार सुन लीजिए। ये जो होता है आपका किसी भी ट्रायंगल्स में उसके साइड्स का, है ना, रिलेशन, किसी भी दो साइड का रेशियोज, है ना। अब वो क्या कहलाता है, कौन से, अगर परपेंडिकुलर और बेस का रेशियो ले रहे हैं तो वो क्या कहलाएगा, हाइपोटेनियस और बेस का ले रहे हैं वो क्या कहलाएगा, है ना, बेस का हाइपोटेनियस से रेशियो ले रहे हैं वो क्या कहलाएगा, है ना। तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट था, है ना। इसलिए अगर अभी तक आप लेक्चर वन नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, पहले वहाँ से जाके देख ही लीजिए, है ना। बिना उसको देखे हुए ये जो लेक्चर टू है इसमें हम प्रॉब्लम करने जा रहे हैं ना, तो बेसिक जो भी कंसेप्ट है आपका कहाँ है, वो लेक्चर वन में है। तो पहले लेक्चर वन देख लीजिए, फिर आप इस लेक-, इस लेक्चर को देखिए, ठीक है ना। यहाँ पर हम सिर्फ क्वेश्चन लेने वाले हैं ना, तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा अगर आप लेक्चर वन देख लेते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ, उसमें एक चीज और भी बता दें कि जो Trigonometric Ratios है, है ना, उसमें कुछ रिलेशंस भी बताया गया था, तो वो सब हम लोग यहाँ यूज करने वाले हैं। तो चलिए आज का जो है आपका Trigonometric Ratios का ये लेक्चर टू, जो सिर्फ और सिर्फ इसमें क्या है, प्रॉब्लम है। तो चलिए हम लोग वन बाय वन देखते हैं। अब आ जाइए, है ना। और यहाँ जो भी हम लोग करने वाले हैं वो सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल में ही है ना। कहाँ, राइट एंगल ट्रायंगल में। और एंगल जो मेरा होगा वो जो भी होगा एक्यूट एंगल होगा, ठीक है ना। यानी जीरो से और नाइन्टी के बीच में। जो आपका क्लास टेंथ का जो Trigonometry का जर्नी है आपका, वो सिर्फ एक राइट एंगल और एक्यूट एंगल पर ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो आपको बोल रहा है कि in a triangle A B C right angle at B. चलिए, जब राइट एंगल एट बी है तो सबसे पहले आप एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लीजिए जो बोल रहा है, है ना। बी यहां लिख लीजिए, आपकी मर्जी, ए यहां लिखिए और सी यहां लिखिए, या ए यहां लिखिए सी यहां लिखिए। राइट एंगल जो है वो बी पे है, बस ये काम कर लीजिए सबसे पहले, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है A B, A B is equal to twenty four centimetre, very good, ये ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर है। बी सी ये आपका सेवन सेंटीमीटर है, है ना, ये आपका सेवन सेंटीमीटर है। तो find sine A cos A tan A sine C cos C, बस, है ना। आपका ये राइट एंगल है, है ना, ये ट्वेंटी फोर है और ये सेवन है, है ना। अब आ जाइए, यानी दो साइड आपको मालूम है और जो लॉन्गेस्ट साइड है वो नहीं मालूम है, तो सबसे पहले हम वही काम करते हैं, यहां से ए सी स्क्वायर हम लोग फाइंड आउट कर लेते हैं, ठीक है ना। आपको मालूम है पाइथागोरस थ्योरम से क्या, ये जो ए सी का स्क्वायर होगा, है ना, वो क्या हो जाएगा, बाकी जो अदर साइड है उसके स्क्वायर के बराबर होगा सम के, ठीक है ना। तो यहाँ से ये हो जाएगा आपका ए बी का स्क्वायर अब प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है ना। अब आ जाइए यहाँ से ए बी ट्वेंटी फोर है तो ये ट्वेंटी फोर का स्क्वायर और बी सी आपका सेवन है तो सेवन का स्क्वायर। ट्वेंटी फोर का स्क्वायर क्या होता है फाइव सेवेंटी सिक्स और सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, यानी यहाँ से ये सिक्स ट्वेंटी फाइव हो जाएगा आपका ए सी का स्क्वायर, है ना। तो ए सी का स्क्वायर आपका कितना आ रहा है सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो ए सी जो हो जाएगा वो रूट अंडर आपका सिक्स ट्वेंटी फाइव यानी कितना ट्वेंटी फाइव। तो ये लॉन्गेस्ट साइड है, अब वैल्यू भी सबसे बड़ा आया है ना, सेवन है, ट्वेंटी फोर है और ये ट्वेंटी फाइव है। बस अब यहीं से काम खत्म। अब नेक्स्ट आ जाइए, अब देखिए sine A cos A tan A और साइन सी है ना। अब यहाँ पर हम पी बी ई और ए चीज इसलिए नहीं यूज किए हैं कि यहाँ पर हमको दोनों फाइंड आउट करना है, है ना। देखिए यहाँ से एंगल ए और एंगल सी भी लेना है, है ना। अब आ जाइए, एंगल ए लेंगे तो कहानी कुछ अलग होगा, एंगल सी लेंगे तो कहानी कुछ अलग होगा, ठीक है ना। इसलिए अभी यहाँ पर हम यही यूज कर लिए, ठीक है। अब आ जाइए, अब आते हैं साइन ए पे। साइन ए, देखिए साइन जो रेशियो होता है वो आपका अपोजिट और हाइपोटेनस का रेशियो होता है, है ना, अपोजिट और लॉन्गेस्ट साइड का रेशियो होता है। अब अपोजिट क्या होता है, है ना। अब देखिए एंगल ए ले रहे हैं, यहाँ से क्या ले रहे हैं, एंगल ए, तो इसके लिए जो अपोजिट होगा वो ये वाला साइड होगा, कौन सा, बी सी, है ना, बी सी बाई, अब आ जाइए लॉन्गेस्ट आपका क्या है, ए सी, है ना, यानी वही आपका पी बाई एच। अब जब ये ले रहे हैं तो ये पर, पी हो जाएगा परपेंडिकुलर, है ना, और ये आपका एच हो जाएगा, है ना। अब इस क्वेश्चन में क्या है, दो दो एंगल इन्वॉल्व है, इसलिए हम अब यहाँ पे पी और एच यूज नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चल अब आ जाइए, देखिए यहाँ से बी सी, बी सी कितना है आपका सेवन है, है ना, और उसके बाद ए सी, ए सी कितना है आपका ट्वेंटी फाइव, है ना। क्या यूनिट डाल दें इसका, देखिए अब एक चीज और ध्यान रखिएगा, यहाँ सेंटीमीटर गिवन है ना, तो ये सेवन सेंटीमीटर और ये जो आया आपका ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर बाई सेंटीमीटर है ना। तो दो अगर लेंथ का रेशियो ले, दो एरिया का रेशियो ले, ठीक है ना, या दो वॉल्यूम का रेशियो ले, अगर सेम जो आपका क्वांटिटी है अगर उसका रेशियो लेते हैं तो वो यूनिटलेस हो जाता है, याद रखिएगा, है ना। तो ये जो आपका साइन ए है वो कितना आएगा, सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। बस अब आ जाइए, उसके बाद फिर क्या है, कॉस ए, कॉस ए है ना, क्या हो जाएगा देखिए यहाँ से। अब ये जो एंगल ए है इसका एडजेसेंट आपका ये वाला होगा, है ना, कौन सा, ए बी, क्या हो जाएगा, ए बी। बस यही इंपॉर्टेंट है, है ना, कि कौन सा एंगल हमसे पूछ रहा है वो एंगल, जब एंगल आपको मा-, मालूम हो चुका है कि ये एंगल ए है या एंगल सी हमको फाइंड आउट करना है, अब वहाँ से ये डिसाइड करना कि अपोजिट साइड कौन है, एडजेसेंट कौन है, ये दो चीज डिसाइड करना। और फिर उसके बाद ये मालूम होना कि साइन किसका किसका रेशियो होता है, ठीक है। अब ये कॉस है, कॉस क्या होता है आपका, एडजेसेंट और ये जो लॉन्गेस्ट साइड है आपका ए सी, इसका रेशियो होगा, है ना। तो चलिए वो कितना है आपका, ये 24 है और ये 25 है, बात खत्म। उसके बाद फिर आइए टेन ए। अब टेन ए निकालने के लिए अगर आप चाहते हैं कि अब यहाँ हम नहीं देखें तो इसी का हेल्प ले सकते हैं कि साइन बाई कॉस जो होता है वो आपका क्या होता है, टेन होता है। तो चलिए फिर भी जब ऐसा कर रहे हैं तो टेन में भी वैसा ही कर लीजिए। टेन क्या होता है, अपोजिट और एडजेसेंट का रेशियो होता है, यह यानी बीसी और ए बी का रेशियो हो जाएगा। बीसी आपका कितना है, 7 है और ये 24 है, सेवन बाई ट्वेंटी फोर हो जाएगा। उसके बाद अब आ जाइए, अब पूछ रहा है आपसे साइन सी, है ना। अब हम लोग यहां आ चुके हैं इस एंगल के लिए, ठीक है, साइन सी के लिए। अब इसके लिए अपोजिट जो होगा ये हो जाएगा और एडजेसेंट जो हो जाएगा वो कौन हो जाएगा आपका, बीसी हो जाएगा, ठीक है ना। बात समझ में आ रहा है। तो चलिए देखिए आपसे पूछ रहा है साइन सी, है ना, साइन सी। चलिए अपोजिट कौन सा हो जाएगा आपका, ए बी, है ना। उसके बाद ए सी जो हाइपोटेनस है वो ऐसा ही रहेगा। ए बी, ए बी कितना है आपका, ये 24 और बाई ये 25। उसके बाद फिर कॉस सी, है ना, आपसे कॉस सी पूछ रहा है, है ना, इसका कॉस, तो एडजेसेंट इसका क्या हो जाएगा, बी सी और बाई ए सी, है ना। बी सी, बी सी कितना है आपका देख लीजिए, 7 है, है ना। उसके बाद ये आपका 25 है। अब यहां पर एक चीज गौर कीजिएगा, ठीक है ना। देखिए जो साइन ए का वैल्यू है, है ना, वो आपका कॉस सी का वैल्यू है, है ना। ये देखिए, है ना, ये दोनों वैल्यू सेम है, है ना। उसके बाद आ जाइए, फिर यहां से आप देख रहे हैं कि जो कॉस ए का वैल्यू है वो आपका साइन सी का वैल्यू है, है ना।
अब ये कैसे हो गया है ना, एंगल चेंज कर रहे हैं इसलिए हो रहा है, हाँ सही बात है। अब देखिए अगर ये 90 है, है ना, तो ये दोनों जो एंगल है इसका जो सम होगा ए प्लस सी वो भी कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा। देखिए एंगल बी आपका क्या है, 90 है, तो ए और सी का जो सम होगा वो क्या होगा, 90 होगा, यानी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होगा, है ना। तो अभी से ही झलक दिखलाते चलते हैं हम, ठीक है ना। आपका जो एक टॉपिक है क्लास टेंथ में क्या, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, है ना। तो देखिए कॉम्प्लीमेंट्री एंगल में आपको मालूम है कि साइन 90 माइनस ए क्या हो जाएगा, कॉस हो जाएगा, और कॉस 90 माइनस ए साइन हो जाएगा। इसीलिए ये दोनों वैल्यू क्या हो रहा है, इंटरचेंज हो रहा है, ठीक है ना। किस वजह से, ए और सी के कॉम्प्लीमेंट्री होने की वजह से, है ना। अब बाकी यहाँ तो हम अलग-अलग अभी फिलहाल आपको यही सिखाया जा रहा है कि जब एंगल चेंज करेंगे तो रेशियोज भी आपका क्या होगा, चेंज करेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्या है कि sine theta is equal to, बस वही क्वेश्चन है और कुछ नहीं है, यहाँ आपको ए और बी में दे दिया है। चलिए यहाँ से क्या है आपका साइन थीटा, है ना। ये जो आपका गिवन है कि sine theta is equal to A square minus B square और ये A square plus B square है, कुछ नहीं, ये आपका राइट एंगल तो होगा ही, मान लेते हैं यही एंगल मेरा थीटा है, है ना। जब इसको थीटा मानते हैं, ये ए बी सी है ना, इसको जब थीटा मानते हैं तो अपोजिट साइड आपका, आपको मालूम है ना ये किसका रेशियो होता है, पी और एच का, तो अपोजिट जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, A square minus B square, है ना। और जो आपका जो हाइपोटेनस यानी ए सी जो हो जाएगा वो A square plus B square, है ना। बस आपको क्या करना है, यहाँ से जो आपका बी सी है यानी बेस निकाल लेना है, है ना। तो यहाँ से आपको ये जो बी सी हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बोलिए। देखिए ये जो आपको रिलेशन बताए थे हम, क्या कि पी स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर जो होता है वो कितना के बराबर होता है, एच स्क्वायर के। ये भी यूज कर लीजिए या फिर ये भी देख लीजिए आपका यहाँ से जो ए सी का स्क्वायर होगा वो क्या होगा आपके ए बी स्क्वायर और प्लस बी सी स्क्वायर के बराबर होगा, है ना। ए सी, ए सी क्या है, ये आपका ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर का होल स्क्वायर है, ठीक है। अब आ जाइए ए बी, ए बी कितना है आपके, A square minus B square का होल स्क्वायर है प्लस बी सी का स्क्वायर है, ठीक है। चलिए अभी हम इधर लाते नहीं, अभी क्या करते हैं, ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर इसको ओपन कीजिए, है ना।
क्या हो जाएगा देखिए, ए स्क्वायर का स्क्वायर यानी ए का पावर फोर हो जाएगा, है ना। यहाँ से क्या कीजिएगा, ए स्क्वायर तो ऐसा लिखेंगे ना, तो ए स्क्वायर का स्क्वायर ए का पावर फोर हो जाएगा, है ना, प्लस बी स्क्वायर, है ना, यानी बी स्क्वायर का स्क्वायर बी का पावर फोर है ना, प्लस टू ए बी, तो कितना हो जाएगा टू ए बी, यानी two A square B square. यहाँ भी आ जाइए, ये आपका ए स्क्वायर का होल स्क्वायर ए का पावर फोर, ये बी का power four minus two A B यानी two A square B square, है ना, और प्लस बी सी का स्क्वायर, है ना। ऐसा इसलिए किए कि हमको सॉल्व करना, इक्वल के दोनों साइड देखिए सेम चीज है, कैंसिल हो जाएगा, है ना। फिर आ जाइए, तो आपको सिर्फ बी सी निकालना है, है ना। तो देखिए यहाँ से बी सी का जो स्क्वायर हो जाएगा, है ना, ये इधर आके ऐड हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा आपका four A square B square. देखिए यहाँ से यहाँ भी स्क्वायर है, है ना, इधर स्क्वायर हटाएंगे तो रूट आ जाएगा, या फिर ये भी दो का स्क्वायर है, दोनों तरफ पावर बराबर है तो बेस भी बराबर कर लीजिए। यानी कहने का मतलब यहाँ से बी सी जो हो जाएगा वो आपका टू ए बी होने वाला है। क्या हो जाएगा, टू ए बी, ठीक है। तो ये आपका जो बी सी आया वो कितना आया, टू ए बी आ गया, बस। बाकी अदर Trigonometry Ratios निकालना है। तो चलिए साइन मालूम था, अब देखिए कॉस, कॉस थीटा, कॉस जो रेशियो होगा वो किसका होगा, एडजेसेंट, है ना, बी सी और ए सी का रेशियो होगा। बी सी आपका क्या आया, टू ए बी, और ए सी आपका A square plus B square है ना, टेन थीटा, है ना, साइन बाई कॉस भी कर सकते हैं, है ना, यानी A square minus B square by two A B हो जाएगा, या फिर आपका देखिए क्या हो जाएगा ये, हाँ ये जब थीटा ले रहे हैं तो ये आपका अपोजिट साइड हो जाएगा, ठीक है ना, ये आपका एडजेसेंट हो जाएगा, और ये तो फिक्स है उसका, है ना, बाय डिफॉल्ट वो हाइपोटेनस होगा, ठीक है। अब आ जाइए, तो देखिए क्या हो जाएगा, टेन अपोजिट, है ना, यानी ए स्क्वायर डायरेक्ट लिख दे रहे हैं, A square by B square, है ना, अब बाई टू ए बी, है ना। अब आ जाइए, उसके बाद कॉट आपको मालूम है टेन का उल्टा होता है, पलट दीजिए यहीं से two A B by A square minus B square. Lecture one जरूर देख लेना इस चैप्टर को देखने से पहले, ठीक है ना, इस लेक्चर को देखने से पहले, है ना, क्योंकि उसी में ये सारा डिस्कस किया जा चुका है कि किस तरह से हम Trigonometric Ratios को रिलेट करते हैं, है ना। उसके बाद कॉट निकल गया, अब आ जाओ सेक, है ना, सेक जो होगा वो कॉस का उल्टा कर दो, है ना, कॉस का उल्टा कितना, A square plus B square by two A B, और फिर बच रहा है आपका कॉसेक, है ना, कॉसेक थीटा। कॉसेक क्या हो जाएगा, साइन का उल्टा, है ना, यानी A square plus B square by A square minus B square, है ना, बस यही है। जैसे ही दो डिसाइड हुआ, बाकी का तो हम खटाखट लिख सकते हैं, है ना।
नहीं तो फिर वही कहानी है, टेन थीटा लिखने के लिए A B by B C use करो और लिखो, बात तो वही होना है, है ना। तो इस तरह से इसका आंसर आपका एक दिए हुआ था, बाकी को निकालना था। तो अब जो दिए हुआ है उसको हमको मालूम होना चाहिए वो कौन से कौन से साइड का रेशियो होता है। जैसे ही दो साइड में मालूम हुआ मेरा कि ये दोनों था, तो सबसे पहला काम क्या करेंगे हम, थर्ड साइड जो नहीं मालूम है वो हम लोग फाइंड आउट करेंगे, है ना। तो इस तरह से जैसे ही तीनों साइड निकल के आया, अब जो मेरा सिक्स Trigonometric Ratios है उसको हम लगा लेंगे, है ना। अब वो जो भी सी-, ए, सिक्स Trigonometric Ratios है, अब के कौन से कौन से साइड का रेशियो होता है वो मालूम होना चाहिए, ठीक है। बाकी क्वेश्चन बहुत आसान होगा आपके लिए, ठीक है। अब देखिए फिर बोल रहा है कि in a triangle A B C right angle at B, और बोल रहा है कि टेन ए बराबर इतना है, तो आपको ये फाइंड आउट करना है। चलिए ये एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लीजिए, है ना। बोल रहा है राइट एंगल एट बी है, तो चलिए यहाँ ए लिख लीजिए और ये सी लिख लीजिए, है ना। टेन ए गिवन है, लो भैया ये टेन ए, ये एंगल गिवन है ना। तो अब आ जाइए, तो आपको मालूम है कि ये टेन ए है ना, वो क्या हो जाएगा वन बाई रूट थ्री, है ना। और टेन जो रेशियो होता है वो क्या होता है, आपके अपोजिट और किसके एडजेसेंट के रेशियो के बराबर होता है। तो अब जब टेन ए ले रहे हैं तो ये जो साइड होगा वो कौन सा होगा, अपोजिट साइड। ये जो है आपका, ये आपका अपोजिट हो जाएगा, और ये जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, एडजेसेंट हो जाएगा, है ना। अब आ जाइए, जब अपोजिट और एडजेसेंट जब डिसाइड कर लिए, अब क्या करना है, यानी, यानी यहाँ से आपका ये जो बीसी है, बीसी कितना हो जाएगा, देखिए बीसी यहाँ से आपका यानी जो पी है ये आपका वन हो गया, और ये जो एडजेसेंट साइड है ये कितना हो गया, रूट थ्री, है ना। तो अब आपको करना क्या है, ए सी फाइंड आउट कर लेना, यानी हाइपोटेनस ए सी का स्क्वायर यानी इस दोनों का स्क्वायर, ये आपके ए बी का स्क्वायर और प्लस बी सी के स्क्वायर के बराबर, है ना। ए बी का स्क्वायर कितना है, वन है, वन का स्क्वायर वन, और इधर ये रूट थ्री है, है ना, रूट थ्री का स्क्वायर, है ना, वन का स्क्वायर वन और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, यानी कितना, फोर हो जाएगा। तो यहाँ से जो आपका ए सी निकल के आएगा, इधर रूट आ जाएगा, और चार का रूट क्या होता है, दो होता है, है ना, टू। थोड़ा अच्छे से लिख लो, ठीक है। अब आ जाओ, बस हो गया, ये आपका टू निकल के आया। अब एक बार चेक कर लो क्या ये सबसे बड़ा है, हाँ बिल्कुल ठीक है ना। ये वन है, root three, root, root three का क्या होता है, वन पॉइंट सेवन होता है, है ना, one point seven three two ऐसा होता है, है ना।
तो ये वन, दो से कम है, हाँ ठीक है। मेरा जो सबसे लॉन्गेस्ट है मेरा वो क्या है, टू है। अब आ जाओ, अब देखो यहाँ से अब क्या क्या फाइंड आउट करना है, sine A cos C cos A sine C, यानी आपको साइन ए निकालना है, कॉस ए निकालना है, साइन सी निकालना है और कॉस सी निकालना है। यहाँ से यहाँ देखिए क्या क्या है आपका, साइन ए है, है ना, साइन ए निकालना है आपको, उसके बाद फिर, फिर साइन सी निकालना है, है ना, साइन सी, ठीक है। उसके बाद क्या निकालना है फिर आपको, फिर कॉस सी निकालना है, है ना। देखिए यहाँ से कॉस सी भी है and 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 cos A भी है, है ना, कॉस ए भी है, साइन ए और कॉस ए भी है। तो चलिए पहले कॉस ए ही लिख लेते हैं, है ना, और कॉस सी निकालना है, और भी कुछ है बस। अब आ जाइए, अब कहने का मतलब यानी अब ये भी एंगल आपको यूज करना है, है ना। अब आ जाइए, टेन ए था तो टेन ए के हिसाब से बाकी काम हम कर लिए। अब आ जाइए, अब हम लोग देखते हैं साइन ए, है ना, ये है। अभी यहाँ ध्यान दीजिए, ये अपोजिट है अभी, अभी ए के लिए, किसके लिए, ए के लिए। एक काम करते हैं, अब हम इस चीज को ये अपोजिट है ना और एडजेसेंट को यहाँ से हटा लेते हैं, नहीं तो अब कंफ्यूजन हो जाएगा, है ना। अब आ जाइए, क्या हो जाएगा, जब साइन ए लेंगे तो अभी के लिए अपोजिट ये है, है ना, और ये एडजेसेंट है और ये हाइपोटेनस है। अब आ जाइए साइन ए, तो साइन जो होगा वो अपोजिट है। अब यहाँ से ये, ये आपका बीसी, बीसी और एसी का रेशियो होगा, है ना। अब आ जाइए, बीसी क्या है आपका, बीसी जो है वो वन है और ये टू है, वन बाई टू, ठीक है। अब आ जाइए, फिर उसके बाद साइन, अब ए पर ही देखिए अभी कॉस ए है ना, जब कॉस ए लेंगे तो ये जो आपका ये एडजेसेंट हो जाएगा, तो एडजेसेंट क्या है आपका ए बी और बाई फिर आपका ये ए सी ही होगा, है ना। तो ए बी कितना है देखिए, ये रूट थ्री और बाई टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा रूट थ्री बाई टू। अब आ जाइए साइन सी पे, अब इधर वाला एंगल ले रहे हैं, है ना, ये एंगल ले रहे हैं, ठीक है। अब इसके लिए अपोजिट ये हो जाएगा और एडजेसेंट ये हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए, तो साइन सी है ना, अपोजिट, अपोजिट अब कौन हो जाएगा आपका, ए बी हो जाएगा और ए सी तो एज इट इज रहेगा आपका, है ना।
देखिए क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू, क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू, है ना। उसके बाद देखिए फिर ये दोनों इंटरचेंज करेगा और ये दोनों इंटरचेंज करेगा, क्यों कि ए और सी जो है वो कैसा एंगल है, यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है, ठीक है। अब आ जाइए कॉस सी, कॉस जो हो जाएगा एडजेसेंट, यानी आपका ये बी सी और by A C, B C कितना है वन है और बाई टू है, बस ये सब चीज आ चुका है। अब वन बाई वन यहाँ रख देते हैं, ठीक है। तो चलिए ट्रायंगल समझ में आ चुका है कैसे हम लोग डिसाइड कर रहे हैं अपोजिट साइड और एडजेसेंट, है ना। अब चलिए यहाँ से इसका भी काम कंप्लीट है और इसका भी काम कंप्लीट हो चुका है। अब आ जाइए पहला ए नंबर में क्या फाइंड आउट करना है, देखिए आपको साइन ए, साइन ए का वैल्यू क्या है one by two into cos C, cos C का भी value one by two plus उसके बाद कॉस ए, है ना, कॉस ए क्या है आपका root three by two into उसके बाद फिर आप साइन सी, साइन सी का वैल्यू कितना है रूट थ्री बाई टू। तो देखिए यहाँ से यही हो जाएगा आपका वन बाई फोर और प्लस ये थ्री बाई फोर, है ना, यानी ये एलसीएम ले लीजिएगा, है ना। एलसीएम ले लेने के बाद क्या हो जाएगा, ये आपका फोर हो जाएगा, ये वन प्लस थ्री यानी ये फोर बाई फोर वन, ठीक है ना। अब आ जाइए आगे, जब हम देखेंगे तो ये जो टेन ए है ना वन बाई रूट थ्री, ये आपको थर्टी डिग्री का वैल्यू होता है, है ना। कितना का वैल्यू होता है, थर्टी डिग्री का, है ना। ये नाइन्टी है, यहाँ ए माने थे, यानी ये थर्टी होता है, तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटी, है ना। और ये जो फॉर्मूला है sine A cos C plus cos A sine C, ये साइन ए प्लस बी के बराबर होता है। जब आगे क्लास में आप जाएँगे तो वहां पर ये सब फॉर्मूला, इसको एक्चुअली कंपाउंड एंगल बोलते हैं, है ना। तो ये साइन ए प्लस बी के बराबर होता है, बस साइन ए प्लस बी यानी दो angle thirty plus sixty ninety sine ninety one, जो कि वन के बराबर है, ठीक है। खैर वो सब बात की बात है, बस बता दिए हैं आपको। देखिए यहाँ से अब बी जो है, है ना, ये भी देखिए cos A cos C minus sine A sine C, फिर ये आपका हो जाएगा कॉस ए प्लस सी के, है ना, यानी कॉस नाइन्टी होगा और यहाँ पर वैल्यू जीरो होने वाला है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कॉस ए, है ना, कॉस ए कितना है आपका वन बाई टू, है ना, इंटू उसके बाद कॉस सी, कॉस सी भी क्या है आपका वन बाई टू माइनस, उसके बाद साइन ए, साइन ए कितना है, sorry cos A, cos A root three by two है, है ना, रूट थ्री बाई टू है। और उसके बाद फिर कॉस सी है ना, cos C one by two है माइनस, उसके बाद फिर देखिए साइन ए, साइन ए कितना है वन बाई टू है, और साइन सी जो है वो आपका रूट थ्री बाई टू है, है ना। तो ये root three by four minus ये root three by four, plus minus cancel हो जाएगा, इसका वैल्यू जो वैल्यू है आपका क्या हो जाएगा वो जीरो हो जाएगा। तो बस यही है, है ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या है। बोल रहा है कि in a triangle A B C right angle at C. अब यहाँ पर राइट एंगल आपको सी पे दे रहा है, है ना, और ए बी 29 यूनिट है और बी सी 21 यूनिट है, तो आपको ये वैल्यू फाइंड आउट करना है, है ना। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आप राइट एंगल बना लीजिए, है ना। राइट एंगल आपको कहाँ बोल रहा है, देखिए यहाँ पे सी पे बोल रहा है कि राइट एंगल एट सी। ये आपका राइट एंगल ये सी हो गया और इसका आप नाम दे दीजिए ए और बी, ठीक है। ए बी 29 यूनिट दे रहा है, ये आपका 29 यूनिट्स है, है ना। और उसके बाद फिर बी सी 20, ये जो है आपका ये 21 यूनिट्स है, है ना। तो ए सी आपको फाइंड आउट कर लेना है सबसे पहले। देखिए ए बी है ना, ए बी 29 यूनिट, आपका बी सी, बी सी क्या हो जाएगा, ये आपका 21 यूनिट्स। तो ए सी फाइंड आउट कर लीजिए, उसके बाद जो है निकाल लीजिए। अब देखिए एंगल ए बी सी आपको थीटा दे रहा है। अब ये एंगल जो दे रहा है यहाँ दे रहा है, ठीक है ना। जैसे ही ये दे रहा है ये आपका अपोजिट हो जाएगा, ये एडजेसेंट हो जाएगा, ये आपका इसका ये क्या हो जाएगा, अपोजिट साइड हो जाएगा, है ना, और ये आपका एडजेसेंट साइड हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए, तो अब आपको यहाँ से एसी, सबसे पहला काम है एसी जो एक मिसिंग है साइड वो फाइंड आउट कर लीजिए। कहाँ से, वो पाइथागोरस फॉर्मूला से है ना। क्या हो जाएगा आपको मालूम है कि ए बी का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये आपका बी सी का स्क्वायर और प्लस ए सी का स्क्वायर, है ना। अब आपका ए बी कितना है 29 है ना, तो ये 29 का स्क्वायर और बी सी आपका 21 का स्क्वायर है और ये प्लस ए सी का स्क्वायर है ना। तो यहाँ से ए सी कितना हो जाएगा, देखिए ए सी का स्क्वायर ये इधर आके माइनस हो जाएगा, और 29 का स्क्वायर कितना होता है टू थ्री हंड्रेड थर्टी का 900 है ना, तो यानी ये एट, अ, नाइन नाइन जा वन, यानी 41 हो जाएगा ये 841, और माइनस 21 का स्क्वायर 441 होता है, यानी यहाँ से ये आपका 400 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 400, यानी एसी का स्क्वायर 400 हुआ तो एसी कितना हो जाएगा, इधर से स्क्वायर हटाइए, इधर रूट लगाइए और ये कितना 20 यूनिट्स हो जाएगा, है ना। ये आपका कितना हो जाएगा, एसी 20 यूनिट्स हो जाएगा। बस यही हमको चाहिए था, ये आपका 20 यूनिट्स। अब आ जाइए, सिर्फ हमको यहाँ पे क्या चाहिए, पहला साइन थीटा, है ना। साइन थीटा आपको मालूम है ये अपोजिट पी और एच का रेशियो होता है, तो यहाँ ये पी हुआ, ये बी हुआ, ये एच हुआ। तो चलिए अपोजिट, अपोजिट क्या है आपका, ए सी है, लिख लीजिए, ए सी भी लिख सकते हैं, ए सी और बाई ए बी, है ना। ए सी कितना है आपका 20 by A B, A B कितना है 21 यूनिट है, है ना। उसके बाद फिर कॉस थीटा, है ना, cos theta B by H, ये एडजेसेंट है ना, यानी 21 बाई 29 है ना। ओह, ए बी 29 है, 29, हाँ। अब आ जाइए, तो ये फिर क्या हो जाएगा आपका, ये बी सी और by A B, B C कितना है आपका देख लीजिए, ये 21 और बाई 29 यूनिट, है ना। बस पहला ए में क्या बोल रहा है कि साइन स्क्वायर थीटा और प्लस कॉस स्क्वायर थीटा, इसका वैल्यू 1 होता है और 1 आना भी चाहिए। देखिए यहाँ से साइन का वैल्यू कितना है, ये 20 बाई 29 का स्क्वायर और ये 21 और बाई 29 का स्क्वायर, है ना। देखिए 20 का स्क्वायर 400, इसका 841 और इसका 441 बाई 841 अभी ही आया है यहाँ पर। देखिए 29 का स्क्वायर 841, 21 का 441 और 400 जो आया 20 का आया। बस वही सब चीज़ तो है यहाँ पे ना। इसका आपका एलसीएम कितना हो जाएगा 841 और ये 400 और प्लस 441 यानी 841 बाई 841 कैंसिल 1 हो जाएगा। अब आ जाइए, अब बोल रहा है cos square theta minus sine square theta, है ना। नेक्स्ट जो है आपका वो कॉस स्क्वायर बी जो है, चलिए बी या चलिए लिख ही लेते हैं बी, बी क्या है cos square minus sine square. देखिए कॉस कितना है आपका 21, ये 21 और ये 29 का स्क्वायर हो जाएगा माइनस साइन, ये कितना है 20 बाई 29 का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाइए फिर वही 21 का स्क्वायर 441 बाई 841 और ये 400 बाई 841 हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहां से क्या हो जाएगा फिर तो यहाँ से आपका हो जाएगा, इधर आ जाइए, देखिए एलसीएम में क्या, डिनोमिनेटर में आपका कितना है, 841 है, तो ये 841 हो गया। अब यहाँ से क्या हो जाएगा आपका 441 माइनस 400 यानी 41 बाई 841, यही है। Cos square minus sine square जो होगा वो कितना के बराबर हो जाएगा आपको, देखिए 41 बाई 841 के बराबर हो जाएगा। बस यही है आपका ये sine square theta plus cos square theta कितना के बराबर आया, 1 के, और कॉस स्क्वायर थीटा और माइनस साइन स्क्वायर कितना के बराबर आया, 41 बाई 841 के, है ना। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्या है, from the figure find tan P minus cot R, है ना, यानी ये आपका टेन पी यानी ये एक एंगल लेना है और फिर कॉट आर लेना है यहां से, है ना। बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए टेन, सबसे पहले तो आप टेन पी निकालिए, और टेन जो रेशियो होता है वो क्या होता है, अपोजिट और एडजेसेंट का रेशियो होता है। अब चलिए जब आप पी लेते हैं, एंगल पी जब आप लेंगे, ठीक है ना, जब आप एंगल पी जब लेते हैं, है ना, तो इसके लिए जो अपोजिट ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ये जो आपका अपोजिट हो जाएगा, है ना, और ये आपका एडजेसेंट हो जाएगा। अभी हम व्हाइट से लिख रहे हैं, ठीक है ना। तो चलिए अपोजिट, तो ये जो हो जाएगा आपका क्यू आर बाई ये आपका पी क्यू हो जाएगा, है ना, क्यू आर, है ना, क्यू आर फिर नहीं मालूम है, क्यू आर नहीं मालूम है, तो चलिए यहां से क्यू आर निकाल लेते हैं। तो आपको मालूम है कि पी आर का स्क्वायर जो होगा वो क्या होगा, ये पी क्यू के स्क्वायर और प्लस आपका जो क्यू आर है इसके स्क्वायर के बराबर होगा, पाइथागोरस थ्योरम से, है ना। अब आ जाइए पी आर, ये 13 है तो 13 का 13 रख लीजिए यहाँ, 13 का square P Q, P Q यानी ये 12 का स्क्वायर और प्लस ये क्यू आर का स्क्वायर। तो यहाँ से फिर जब आप क्यू आर का स्क्वायर फाइंड आउट कीजिएगा, ये इधर आके माइनस हो जाएगा, तो ये 169 माइनस 144 यानी 25। तो यहाँ से जो आपका क्यू आर आएगा वो कितना आएगा, 5 आएगा, है ना। देखिए क्यू आर का स्क्वायर 25, तो क्यू आर 25 रूट में जाएगा, है ना, और 25 का रूट कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा बस। यानी ये वाला जो आपका आया ये कितना आया, 5 सेंटीमीटर आया आपका। चलिए काम करते हैं, सब येलो में लिखा हुआ है तो इसको भी येलो में ही लिख दीजिए, 5 सेंटीमीटर, ये 5 सेंटीमीटर। अब आ जाइए, देखिए यहाँ से क्यू आर, अब देखिए क्यू आर आपका कितना आया, 5 आया। पी आर, पी क्यू है ना, पी क्यू कितना है आपका, 12 है, तो ये आपका टेन पी निकला है ना, टेन पी है ना। जब एंगल पी ले रहे हैं तो ये अपोजिट यानी कितना 5 और एडजेसेंट कितना 12, ये हो गया। अब आ जाइए कॉट आर, क्या करना है आपको, कॉट आर है ना, जब एंगल आर लेंगे आप यहां से, ये एंगल है ना, इसको जब लेते हैं आर है ना, तो क्या हो जाएगा देखिए आपका, अब यहां से ये अपोजिट हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा, और ये जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, एडजेसेंट हो जाएगा, है ना, ध्यान रखिएगा। इसीलिए हम यहाँ पे कलर चेंज करके लिख रहे हैं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो क्या हो जाएगा वो पी क्यू, पी क्यू है ना, पी क्यू बाई, हाँ कॉट है ना, अब कॉट जो रेशियो होता है वो क्या होता है आपका, एडजेसेंट है ना, एडजेसेंट एंड ऑपोजिट का रेशियो होता है, यानी ये क्यू आर और पी क्यू के रेशियो के बराबर होगा, है ना। अब आ जाइए क्यू आर है ना, क्यू आर 5 है आपका और पी क्यू क्या है आपका 12 है, दोनों सेम हो गया है ना। देखिए टेन पी का वैल्यू भी आपका फाइव बाई ट्वेल्व आया और कॉट आर का भी वैल्यू कितना आया, फाइव बाई ट्वेल्व आया। तो यहां से क्या हो जाएगा आपका, ये टेन पी और माइनस कॉट आर, देखिए टेन पी का वैल्यू क्या है, फाइव बाई ट्वेल्व है, तो ये five by twelve minus five by twelve कितना, जीरो है ना। चलिए देखिए फिर यहां पर जो था आपका पी और आर जो था है ना, वो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल था, है ना। तो यहाँ पर ये दोनों का वैल्यू सेम होगा, जब दो सेम वैल्यू को माइनस करेंगे तो उसका रिजल्ट जीरो होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है अगला। बोला है कि in triangle A B C if angle B आपको क्या दे रहा है, राइट एंगल दे रहा है, और टेन ए का वैल्यू 1 दे रहा है, तो आपसे पूछ रहा है कि 2 साइन ए कॉस ए 1 लेके आना है। तो चलिए सबसे पहले राइट एंगल दे रहा है तो राइट एंगल बना लीजिए आप यहाँ पे, है ना, ये आपका राइट एंगल हुआ, ठीक है ना, ये बी पे है तो ए यहाँ लिख लीजिए और ये सी हो गया, ठीक है। अब आ जाइए, अब यहाँ से टेन ए है ना, यानी ये एंगल आपको दे रहा है, है ना, तो टेन ए का वैल्यू 1, यानी ये जब आपको एंगल दे रहा है तो ये आपका अपोजिट हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, एडजेसेंट हो जाएगा।
ये आपका अपोजिट और ये एडजेसेंट है ना। अब देखिए यहाँ से आपको क्या दे रहा है, tan A is equal to one दे रहा है, तो इस वन को आप वन बाई वन लिख सकते हैं, है ना। यानी यहाँ से अपोजिट भी वन है और एडजेसेंट भी आपका क्या है, वन है, है ना। जब ये साइड वन है, ये भी वन है, तो एसी निकाल लीजिए, एसी का स्क्वायर है ना, हाइपोटेनस का स्क्वायर, यानी एसी का स्क्वायर इज इक्वल टू यहाँ से आपका ए बी का स्क्वायर और प्लस बी सी का स्क्वायर, ये वन का स्क्वायर वन, ये वन का स्क्वायर वन, यानी कितना टू। तो यहाँ से जो ए सी हो जाएगा वो कितना आ जाएगा आपका, रूट टू हो जाएगा। तो ये जो साइड हुआ लो रूट टू हो गया। तो अब आ जाइए, अब यहाँ से हम साइन और कॉस निकाल लेते हैं, देखते हैं यहाँ से। तो देखिए आपका क्या हो जाएगा, साइन ए है ना, साइन ए जो रेशियो होता है अपोजिट और ये आपके हाइपोटेनियस का रेशियो होता है, है ना। तो अपोजिट आपका कितना है, वन है, और ये कितना है, रूट टू। फिर आ जाइए कॉस ए, कॉस ए जो है वो आपके एडजेसेंट और हाइपोटेनियस का रेशियो होता है। तो क्या हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ से ये भी वन बाई रूट टू, क्योंकि ये अपोजिट और एडजेसेंट दोनों क्या है, वन है। बस साइन टेन दिया हुआ था, साइन निकाले किसके हेल्प से, ये ट्रायंगल बना लेना साइड में यहाँ पे, है ना, और कैलकुलेट कर लेना। अब आ जाओ, जो हमको प्रूफ करना है क्या है, जो प्रूव करना है हमको वो क्या है, देखिए टू साइन ए और कॉस ए है। देखो टू साइन ए का वैल्यू वन बाई रूट टू है, कॉस ए का वैल्यू भी वन बाई रूट टू है, है ना। साइन ए कॉस ए दोनों का वैल्यू रूट टू है। तो चलो one by root two into root two, two है ना, root A into root A कितना हो जाएगा, ए हो जाता है, है ना। स्क्वायर होगा, रूट कैंसिल हो जाएगा, या ऐसा भी बोलो रूट क्या होता है, पावर हाफ होता है, है ना। तो power half plus power half है ना, यानी हाफ हाफ वन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से टू कैंसिल हो जाएगा, वन, यही तुमको प्रूफ करना था, ठीक है ना। तो इजी क्वेश्चन था बस। तो देख पा, समझ पा रहे हो ना इंपॉर्टेंस क्या है आपके Trigonometric Ratios का, है ना। सब अगर मालूम है, है ना, कि कौन सा जो Trigonometric Ratio है वो कौन कौन से साइड का रेशियो होता है, बाकी ये क्वेश्चन सब तो आसान है, है ना। दूसरा क्या है, एंगल क्या ले रहे हैं, ए ले रहे हैं, सी ले रहे हैं, बी ले रहे हैं, वो भी इंपॉर्टेंट है ना, है ना। जो भी एंगल होता है उसके सामने वाला साइड अपोजिट होता है और जिससे लग के बनता है वो एडजेसेंट होता है।
अब आ जाइए, बोल रहा है in triangle P Q R right angle at Q, फिर वही कहानी है, है ना, राइट एंगल एट क्यू, है ना, राइट एंगल एट क्यू। चलो राइट एंगल यहाँ दे दिए, तो यहाँ कहीं पी मान लो और इसको क्यू मान लो, है ना। अब बोल रहा है कि पी क्यू, पी क्यू आपका 5 सेंटीमीटर है, ये जो है ये 5 सेंटीमीटर है, है ना। उसके बाद पी आर, सॉरी यहाँ आर लिख लो, है ना, क्यू तो राइट एंगल है, right angle at Q P R, है ना, और प्लस पी क्यू। तो देखिए ये पी आर और प्लस पी क्यू ये 25 सेंटीमीटर है। तो find the value of sine P, cos P and tan P, है ना। यानी एंगल आपको कौन सा लेना है, ये लेना है, है ना। अब यहां से सिर्फ हमको पी क्यू मालूम है, है ना। अब हमको R Q and P R निकालना पड़ेगा। तो चलो ठीक है, देखते हैं यहां से। यहां जो आपको गिवन है क्या है, ये पी क्यू 5 सेंटीमीटर है, ठीक है। अब आ जाओ, पी आर प्लस क्या दे रहा है आपको, पी आर और प्लस क्यू आर, है ना। ये जो पी आर है और ये क्यू आर है, ये दोनों का सम आपको दे रहा है कितना, 25। अब यहां से आपको ये दोनों निकालना है, क्या होगा, ठीक है। अब आ जाओ एक चीज, फिर पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं यहाँ पे। क्या हो जाएगा कि ये जो आपका पी आर का स्क्वायर है, ये पी आर का स्क्वायर, ये क्या होगा, आपके पी क्यू और क्यू आर के स्क्वायर के बराबर होगा। ये पी क्यू का स्क्वायर और प्लस क्यू आर के स्क्वायर के बराबर होगा, है ना। अब आ जाओ, ये जो पी आर है, है ना, पी आर, मगर पी आर तो दे नहीं रहा है। यहाँ क्या है, पी आर और प्लस क्यू आर है। तो एक काम करते हैं यहाँ से, अब देखो यहाँ भी पी आर और यहाँ भी क्यू आर आ रहा है। तो अब ऐसे केस में क्या करेंगे, किसी एक को ही रखते हैं, है ना, किसी एक को ही रखते हैं। तो चलो हम एक काम करते हैं, यहां से हम क्यू आर को ही रख लेते हैं, इसको रख लेते हैं, है ना। तो देखो यहां से क्यू आर का जो वैल्यू हो जाएगा, क्या हो जाएगा, देखो यहां से अगर हम क्यू आर फाइंड आउट करते हैं तो क्या हो जाएगा, ये 25 माइनस आपका पी आर हो जाएगा, है ना। तो चलो देखो फिर क्या हो जाएगा, तो ये अब क्या होगा, पी आर निकल के आने वाला है, है ना, क्योंकि हम पी आर को ही रख रहे हैं, क्यू आर को हटा रहे हैं। अब देखो पी क्यू, ये जो पी क्यू है कितना है, 5 का स्क्वायर है, तो लिख लो 5 का square. Q R, Q R क्या है, 25 और माइनस पी आर के पी आर के बराबर है, और इस पर स्क्वायर है तो स्क्वायर हो जाएगा। अब आ जाओ यहाँ से देखो, ये आपका पी आर स्क्वायर फाइव का स्क्वायर ये ट्वेंटी फाइव, अब आ जाओ ए माइनस बी का स्क्वायर, ट्वेंटी फाइव का ए स्क्वायर मतलब ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर यानी ये सिक्स ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। चलो लिख ही देते हैं, क्या हो जाएगा ये ट्वेंटी फाइव का square A square plus B square मतलब पी आर का square minus two A B यानी two into twenty five into P R, है ना। अब देखो इक्वल के दोनों साइड में ये दिख रहा है, कैंसिल, ठीक है। अब आ जाओ, अब ये minus two into twenty five fifty हो जाएगा, तो फिफ्टी को इधर कर लो, तो ये fifty P R is equal to, अब इधर ट्वेंटी फाइव बचा और ये सिक्स ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर सिक्स ट्वेंटी फाइव है ना। तो यहां से ये क्या हो जाएगा आपका सिक्स फिफ्टी, तो fifty P R is equal to six fifty, तो यहां से जो पी आर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा सिक्स फिफ्टी, और ये फिफ्टी इंटू में है डिवाइड में आ जाएगा, तो ये आपका six fifty by fifty cancel, ये आपका थर्टीन सेंटीमीटर हो जाएगा। फाइव से कैंसिल हो जाएगा सिक्सटी फाइव, कितना थर्टीन टाइम्स, तो लो अब आ गया। तो यहां से पी आर, ये जो पी आर है ये कितना आया थर्टीन सेंटीमीटर आया। अब आ जाओ, अब क्यू आर भी निकाल लो, तो देखो यहाँ क्यू आर है ना, वेट कर रहा है यहाँ पे, है ना, क्या है ट्वेंटी फाइव माइनस पी आर है, है ना, तो ट्वेंटी फाइव, अब पी आर का वैल्यू कितना दिया अभी, देखो पी आर का वैल्यू थर्टीन है, तो ट्वेंटी फाइव माइनस थर्टीन ये ट्वेल्व है ना। यहाँ पे क्या किया, थोड़ा आपसे एक्स्ट्रा काम करवा लिया आपको, है ना, ये तीनों साइड फाइंड आउट करने के लिए। अब चलो साइन पी है ना, तो साइन पी क्या हो जाएगा देखो, अब आपको निकालना है साइन पी, है ना, जगह कम है इसलिए यहां पर लिख रहे हैं साइन पी, साइन पी है ना, ये एंगल ले रहे हैं, तो ये अभी अभी बताए थे ये अपोजिट हो जाएगा, है ना, और ये एडजेसेंट हो जाएगा। तो अपोजिट यानी क्या, यहां पर हम मेंशन कर देते हैं आपको Q R by P R, है ना। अब आ जाओ क्यू आर, क्यू आर कितना है आपका ट्वेल्व बाई थर्टीन, ये ट्वेल्व बाई थर्टीन हो जाएगा। कॉस पी है ना, कॉस जो होता है एडजेसेंट, ये आपका एडजेसेंट हो जाएगा क्योंकि एंगल यहाँ पे बन रहा है, जिससे लग के बन रहा है। तो क्या हो जाएगा वो देखो पी क्यू है ना, क्या हो जाएगा पी क्यू बाई ये आपका पी आर है ना, पी क्यू कितना है फाइव है और ये आपका थर्टीन है। अब साइन और कॉस कर लो, सॉरी थीटा नहीं है, पी लिखो ये, पी, ठीक है। उसके बाद लास्ट बच रहा है टेन पी, लो यहीं पर लिख देते हैं टेन पी। टेन पी क्या होता है, अपोजिट, है ना, ये आपके आर क्यू या क्यू आर, क्यू आर ही यूज किए हो तो क्यू आर ही इस्तेमाल करो, है ना। यहां से ये Q R by P Q के बराबर होगा। क्यू आर क्या है देखो यहाँ पे ट्वेल्व है और ये क्या है फाइव है, ये आपका ट्वेल्व बाई फाइव है। तो इस तरह से हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे। ये अच्छा क्वेश्चन है आपका, ठीक है ना। यहां पर क्या कर लिया, थोड़ा सा हमसे एक्स्ट्रा काम करवा लिया है, ये चीज ध्यान रखिएगा, है ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। देखो यहाँ क्या गिवन है कि if cot theta is equal to seven by eight है, तो आपको इवेल्युएट करना है one plus sine theta into one minus sine theta, फिर one plus cos theta and one minus cos theta, और इधर में क्या है कॉट स्क्वायर है, तो इस ये तो कॉट दिया ही हुआ है, स्क्वायरिंग कर लेना, ठीक है ना। अब आ जाओ, ये जो है ना ये भी आपका कॉट स्क्वायर ही है, ये जो है ये भी कॉट स्क्वायर ही है। अब कैसे है, जब आगे आप ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज पढ़ेंगे तो वहां पर पता चलेगा, जब हम लोग आइडेंटिटी का फॉर्मूला लिखेंगे, है ना, तब वहां से आपको अंदाजा लगेगा ये भी कॉट स्क्वायर ही है। तो चलिए देखते हैं, यानी हमको साइन और कॉस फाइंड आउट करना है। यहाँ तो कॉट है, स्क्वायरिंग कर देंगे वो आंसर हो जाएगा, बस इसी का। अभी भी यानी इसका भी आंसर जो इसका भी आंसर आने वाला है, क्या आने वाला है फोर्टी नाइन बाई सिक्सटी फोर, यही आंसर आने वाला है, है ना। चलिए देखते हैं कैसे। अब आ जाइए, देखिए यहां से क्या है आपको गिवन कि ये जो cot theta is equal to क्या है सेवन बाई एट है, और आपको मालूम है कॉट जो रेशियो होता है वो बी और पी का रेशियो होता है, है ना, एडजेसेंट एंड अपोजिट साइड का रेशियो होता है, ठीक है। तो यहां से क्या मिसिंग है आपका एच, तो एच निकाल लीजिए, है ना, हाइपोटेनस निकाल लीजिए यहां से आप, यानी एट का स्क्वायर और प्लस सेवन का स्क्वायर, है ना, ये सिक्सटी फोर और प्लस फोर्टी नाइन है ना, nine four thirteen, hundred and thirteen हो जाएगा, बस हो गया। एच निकल चुका है, अब साइन निकाल लीजिए। तो अब आ जाइए आपका ये साइन थीटा, साइन किसका रेशियो होता है, अपोजिट और हाइपोटेनस का रेशियो होता है, है ना। अपोजिट क्या है आपका एट है, और ये जो हाइपोटेनस आया है आपका कितना है वो वन वन थ्री। उसके बाद फिर कॉस थीटा जो हो जाएगा और बी और एच का रेशियो होता है, बी आपका सेवन है और ये वन वन थ्री, बस हो गया। अब यहाँ पुट कर दीजिए। नाउ जो अब हमको निकालना है क्या है, ये वन प्लस साइन थीटा है ना, one plus sine theta, sine theta का वैल्यू देखिए कितना है एट बाई वन वन थ्री है ना, इनटू, फिर देखिए यहाँ क्या वन माइनस साइन थीटा है ना, तो ये one minus eight by one one three हो जाएगा। फिर बाई में कॉस है तो वन प्लस कॉस का वैल्यू क्या है seven by one one three है ना, और फिर इंटू में one minus seven by one one three, यही है बस। अब इसी को सॉल्व कर लीजिए। देखिए सॉल्व करने के बाद क्या आता है आपका। अब देखिए यहाँ से ये किस फॉर्म पे है, ए प्लस बी यानी one plus eight by root under क्या है वन वन थ्री, और वन माइनस यानी ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म पे है। तो A plus B into A minus B आपका क्या होता है, ये ए प्लस बी और ए माइनस बी जो होता है ये A square minus B square के बराबर होता है, है ना। तो वही कर लेंगे यहाँ पे। देखिए क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर मतलब वन का square one minus B square है ना, तो एट का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका सिक्सटी फोर, और रूट वन वन थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा आपका, ये वन वन थ्री हो जाएगा। फिर देखिए नीचे में क्या है जाएगा, वही A square minus B square, तो वन का स्क्वायर वन माइनस ये सेवन का square forty nine by one one three. फिर देखिए यहाँ से ये क्या हो जाएगा, एलसीएम ले लीजिए ऊपर में, तो ये वन वन थ्री, ये one one three minus sixty four है ना। हाँ यहाँ एलसीएम ले लीजिए, क्या है वन वन थ्री ही है सिर्फ, है ना। तो यहाँ से ये वन वन थ्री और ये one one three minus sixty four, फिर नीचे में भी आपका वन वन थ्री, ये one one three minus forty nine, ये और ये कैंसिल हो जाएगा आपका। अब देखिए अभी अभी आप देखिए यहाँ कि सिक्सटी फोर और प्लस फोर्टी नाइन को ऐड किए थे तब कितना मिला था हमको, वन वन थ्री मिला था, है ना। अब आ जाइए, अब वन वन थ्री से आप सिक्सटी फोर को माइनस कीजिएगा तो फोर्टी नाइन मिलेगा, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, है ना। अब आ जाइए, अब वन वन थ्री से माइनस कर लेंगे फोर्टी नाइन तो सिक्सटी फोर, तो यही वैल्यू आपको मिलना था, है ना, आसान था। कॉट स्क्वायर बस सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, है ना। ये भी कॉट स्क्वायर है, आगे जब पढ़ेंगे पता चलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये इजी क्वेश्चन था आपका। अब इसमें बोल रहा है कि if angle B and angle Q are acute angles such that कि sine B is equal to sine Q है, तो आपको शो करना है कि ये जो एंगल बी एंड क्यू क्या है, इक्वल है, है ना। अब आ जाइए, यानी साइन बी और साइन क्यू है, दो आपके पास एंगल है। तो चलिए इस तरह से हम दो ट्रायंगल बना लेते हैं, राइट एंगल है ना, angle B and angle Q acute angle से। तो चलिए एक काम करते हैं, यहाँ ए बी यहाँ ले लेते हैं और सी इसी एंगल का बात कर रहा है, है ना। फिर एक और ट्रायंगल ले लेते हैं यहाँ से, यहाँ पे ये एंगल क्यू ले लेते हैं, है ना। तो ये पी क्यू और ये आर, आर आपका राइट एंगल पे है, है ना। अब आ जाइए, अब बोल रहा है कि साइन बी और साइन क्यू क्या है, इक्वल है। तो सबसे पहले आप यहाँ से साइन बी निकाल लीजिए, है ना। तो देखिए यहाँ से साइन बी आपका क्या हो जाएगा, साइन जो रेशियो होता है, है ना, साइन ऑफ एनी एंगल वो क्या होता है, अपोजिट और हाइपोटेनियस का रेशियो होता है। अपोजिट साइड कौन होगा, तो जब एंगल बी ले रहे हैं तो इसके सामने वाला है ना, थीटा के अपोजिट, एंगल के अपोजिट यानी सामने में, है ना। तो इसके लिए जो अपोजिट साइड हो जाए वो हो जाएगा, वो कौन सा हो जाएगा आपका, ए सी हो जाएगा, और बाई ये जो आपका ए बी हो जाएगा हाइपोटेनियस, है ना। फिर इसमें देख लीजिए, फिर साइन क्यू निकाल लेते हैं, है ना, जो जो गिवन है वही निकालिए ना, दूसरा चीज निकालने का जरूरत क्या है, है ना। साइन क्यू, क्यू के लिए क्या हो जाएगा, इसका अपोजिट पी आर हो जाएगा, है ना, और फिर ये पी क्यू हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पी क्यू, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि साइन बी और साइन क्यू इक्वल है। क्या गिवन है कि ये आपका साइन बी इक्वल है आपके साइन क्यू के, है ना। तो इक्वल है तो जो वैल्यू आया है लिख लीजिए यहां से, यहां से ए सी अब by A B is equal to यहां से पी आर और बाई पी क्यू, है ना। अब देखिए ये दो ट्रायंगल में, है ना, जो साइड का रेशियो है, है ना, इक्वल आ रहा है। अब सिमिलरिटीज जब आप पढ़े होंगे दो ट्रायंगल में, है ना, जैसे मान लिए कि ए बी सी है और इधर आपका ये ट्रायंगल पी क्यू आर है, है ना। तो ये सिमिलर कब होता है, जब इसका साइड का रेशियो, जैसे यहाँ ए बी तो इसका क्या पी क्यू, है ना। फिर इधर से देख लीजिए, फिर इसका ए सी है ना, और इसका पी आर है ना, और यहाँ से ये बी सी और क्यू आर, इस तरह से क्या हो, प्रोपोर्शनल हो, है ना। बस यही काम हमको करना है।
कि यहाँ भी आपका ए बी सी है, यहाँ भी पी क्यू आर है, है ना। अभी देखिए, अब यहाँ से हमको दो कंडीशन मिल रहा है। एक काम करते हैं, सबसे पहले इसको हम अरेंज कर लेते हैं। अभी क्या है, ये एक ट्रायंगल का है और ये जो है दूसरे ट्रायंगल का है। अब हमको क्या करना है, इस तरह से रिलेशन बनाना है हमको, ठीक है। तो देखिए ये कब होता है, जब ये दोनों ट्रायंगल क्या हो, सिमिलर हो। अब आ जाइए, ए सी, ए सी आपका कौन सा है, ये है ना, और इसका पी आर है, ये ऐसा रिलेशन बनाइए। यहाँ ए सी है, एक काम करते हैं क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से आप यहाँ लेके आइए पी आर, ठीक है। अब आ जाइए ए सी और पी आर और ए बी को इधर भेज लीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, ए बी और बाई कितना, पी क्यू, है ना। तो देखिए क्या हो गया, ए सी और पी आर का रेशियो, फिर आपका बी सी और क्यू आर का रेशियो। एक मिनट, यहां से क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किए तो ए सी पी आर हो गया, ए बी यहां आया, हाँ ए बी का रेशियो ए बी और ये पी क्यू, है ना। अब एक साइड सिर्फ छूट रहा है, जैसे ही एक साइड को और इन्वॉल्व कर लेंगे इस तरह से, मेरा ट्रायंगल क्या हो जाएगा, सिमिलर होगा। और जैसे ही ट्रायंगल सिमिलर होगा, ये चीज हम लोग इजीली लिख लेंगे कि दोनों एंगल क्या होगा, इक्वल होगा। चलिए अब आ जाइए, अब देखते हैं क्या करना है इसके बाद। अब देखिए ये इसको के मान लेते हैं ना, इसका रेशियो और इसका रेशियो दोनों बराबर है, कितना के बराबर है मान लेते हैं के, के क्या है, कांस्टेंट है, के यहां पर क्या हो जाएगा आपका, कांस्टेंट हो जाएगा। तो चलिए देखिए यहां से, तो यहां से जो आपका एसी हो जाएगा वो कितना के बराबर हो जाएगा, ये आपके के और पी आर के, ठीक है। फिर यहां से जो ए बी हो जाएगा वो कितना के बराबर हो जाएगा, के और फिर पी क्यू के, है ना। अब आ जाइए, अब हमको नेक्स्ट जो देखना है वो क्या देखना है, बी सी और क्यू आर का रेशियो बराबर है कि नहीं। यहां देखिए ए बी, ए सी और ए बी इन्वॉल्व हो चुका है। अब अगला हमको क्या इन्वॉल्व करना है, बी सी एंड क्यू आर का रेशियो, ठीक है। तो अब आ जाइए, अब हम लोग यहां से लेते हैं बी सी और बाई क्यू आर, ठीक है। आप देखिए बी सी है ना, बी सी इसमें क्या है आपका, एडजेसेंट साइड है, है ना। तो आपको एक फॉर्मूला बताए थे कि अगर बेस निकालना हो तो बी बराबर अंडर रूट क्या हो जाता है, H square minus P square, है ना।
पाइथागोरस थ्योरम से, है ना। या फिर ऐसा भी लिख सकते हैं बी सी बराबर लॉन्गेस्ट साइड का स्क्वायर और माइनस ये अपोजिट साइड का स्क्वायर, बात खत्म है। तो चलिए देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, फिर ये आपका हो जाएगा ए बी का स्क्वायर, ये जो बी सी है वो किसके बराबर होगा, अंडर रूट ए बी के स्क्वायर और माइनस ए सी के स्क्वायर के, ठीक है। फिर आ जाइए इसमें क्यू आर है, ये क्यू आर है, ये किसके बराबर होगा, रूट के अं-, अंदर में क्या हो जाएगा, पी क्यू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, यहाँ से पी क्यू का स्क्वायर माइनस पी आर का स्क्वायर, ठीक है, माइनस पी आर का स्क्वायर। अब आ जाइए, अब देखिए यहाँ से ए सी जो है वो कितना के बराबर है, यहाँ से आ जाते हैं ये रूट के अंदर, देखिए क्या हो जाएगा, ये जो ए, पहले ए बी देख लेते हैं, ए बी के पी क्यू के है ना, तो स्क्वायर है तो क्या हो जाएगा के स्क्वायर और पी क्यू का स्क्वायर माइनस, फिर यहाँ से ए सी, ए सी किसके बराबर है, के पी आर के, तो स्क्वायरिंग करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका के स्क्वायर एंड पी आर का स्क्वायर। और नीचे में क्या है देखिए आपका, ये आपका पी क्यू स्क्वायर और माइनस पी आर स्क्वायर है। अब एक काम करते हैं, यहाँ से ऊपर में के स्क्वायर कॉमन दिख रहा है, के स्क्वायर को बाहर निकालिए, है ना, और रूट के अंदर है, रूट से बाहर भी निकाल दीजिए तो क्या आ जाएगा यहाँ के आ जाएगा, स्क्वायर से रूट हटेगा, के आपका बाहर आ जाएगा, रूट के अंदर में क्या बच गया आपका, ये पी क्यू का स्क्वायर और माइनस पी आर का स्क्वायर, और फिर नीचे में भी पी क्यू का स्क्वायर और माइनस पी आर का स्क्वायर, ये कैंसिल हो जाएगा। तो फिर आपका देखिए यहां से ऐसा कीजिए, ये आपका A C by P R, A B by P Q K के बराबर है। फिर देखिए कि आपका बी सी और क्यू आर, इसको आप वन मान लीजिए, और ये जो आया है आपका, फिर देखिए ये बी सी और बाई क्यू आर, ये भी के के बराबर आया है, इसको इक्वेशन टू मान लीजिए, है ना। अब दोनों के के, के के बराबर है, तो फ्रॉम वन एंड टू आप लिख दीजिए। देखिए यहां से क्या हो जाएगा आपका, ये फ्रॉम वन एंड टू क्या हो जाएगा आपका, देखिए A C by P R is equal to फिर आपका A B by P Q is equal to फिर आपका B C by Q R, है ना। ये कि-, ये जो साइड दोनों ट्रायंगल है, दोनों ट्रायंगल के साइड का जो रेशियो हुआ है ना, सब क्या है, इक्वल है, है ना। यानी रेशियो ऑफ साइड्स जो है वो सब क्या है आपका, इक्वल है। जब इक्वल है तो ये किसका कंडीशन है, सिमिलर होने का, कि आपका जो दोनों ट्रायंगल है वो क्या है, सिमिलर है, है ना। तो चलिए इस तरह से ये बात साबित हुआ। ये इस चीज का इंफॉर्मेशन दे रहा है कि आपका ट्रायंगल ए बी सी ये सिमिलर है आपके ट्रायंगल पी क्यू आर के, है ना। अब जैसे ही दोनों ट्रायंगल आपका सिमिलर हुआ तो आप अब जितना भी एंगल है उसको बराबर कर सकते हैं, है ना। तो कर लीजिए, यहाँ से आपको लिख दीजिए एंगल बी जो होगा वो एंगल क्यू के बराबर होगा, ठीक है ना। आप वहां से एंगल ए और एंगल पी को भी इक्वल कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं। बस यही था, है ना। क्या था, बस साइन का जो फॉर्मूला होता है लगाना था, दोनों को इक्वल किए। इक्वल करने के बाद जब ये रिलेशन आया मेरे पास, तो फिर अब, अब जब दो साइड का रेशियो इक्वल आ रहा है तो तीसरा साइड भी हमको चेक करना था कि अगर वो भी इक्वल आ जाता है तो ट्रायंगल क्या हो जाएगा आपका, सिमिलर। जैसे ही ट्रायंगल सिमिलर हुआ एंगल भी क्या होगा, इक्वल होगा। बस यही था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है आपका। तो इस तरह से आपका जो Trigonometric Ratios पे जो कुछ बेसिक प्रॉब्लम्स था कंप्लीट हुआ। अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट था, है ना। जो आपका लेक्चर वन और लेक्चर टू है, क्या है, Trigonometry का कुछ बेस आपका बना के दे रहा है ये। अब नेक्स्ट जो हम लोग लेक्चर कवर करने वाले हैं वो है Trigonometric Ratios of some particular angles, है ना। अब एंगल, पार्टिकुलर एंगल्स यानी यहाँ पर हम लोग zero degree, thirty degree, forty five, sixty and ninety का वैल्यूज देखने वाले हैं, है ना। जैसे अभी यहाँ पर आप ले रहे थे कि साइन ऑफ एनी एंगल, है ना, एंगल ए एंगल बी, है ना। अब वहां पर साइन ऑफ जीरो डिग्री क्या होगा, साइन ऑफ थर्टी डिग्री क्या होगा, टेन ऑफ फोर्टी फाइव क्या होगा, इसी तरह से कुछ पर्टिकुलर एंगल्स है उसका हम लोग रेशियोज लेने वाले हैं। ओके, आज का लेक्चर कैसा लगा कमेंट्स में जरूर लिखें और साथ-साथ वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you.